Hello friends, Home's Kitchen में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ kadu ki sabji की recipe. जिनको कद्दू खाना पसंद नहीं है वो भी इस वीडियो को एंड तक देखें, क्योंकि कुछ खास तरीके से, अलग तरीके से मैं kadu ki sabji बनाना बताऊंगी, जिससे जो भी कद्दू खाना पसंद नहीं करते हैं वो भी कटोरियाँ भर भर कर सब्जी खाएंगे। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी आज की recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल Home's Kitchen को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe बनाना। kadu ki sabji बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक छोटे साइज़ का कद्दू ले लिया है। वज़न में ये 600 ग्राम्स है। मैंने अच्छे से इसको वॉश कर लिया है। अब हम इसको कट करेंगे। सबसे पहले हम कद्दू को दो पार्ट में डिवाइड करेंगे और जो इसके ऊपर नीचे का ये हार्ड वाला पार्ट है इसको निकाल देंगे। अब इसको हमने स्लाइसेस में कट करना है। इस तरह से पतली स्लाइसेस में हम इनको कट कर लेंगे। अब हमने इनके बीज को निकाल देना है। जैसे हम खरबूजे से बीज निकाल कर अलग कर देते हैं, उसी तरह से हमने कद्दू के सारे बीज निकाल देने हैं। अब हम कद्दू को कट कर लेते हैं। मैं इसको छिलके के साथ ही कट कर रही हूँ, क्योंकि छिलके के साथ एक तो ये हेल्दी रहेगी, दूसरा kadu ki sabji छिलके के साथ अगर हम बनाते हैं तो देखने में भी काफ़ी सुंदर लगती है। अगर आपको छिलके के साथ सब्जी बनाना पसंद नहीं है तो आप छिलका उतार कर भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमने कद्दू को कट कर लिया है। अब हम एक पैन में डालेंगे वन tablespoon oil. Oil को अच्छे से गर्म होने देते हैं। अब हम इसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे। खड़े मसालों में मैंने लिया है जीरा, सौंफ, सरसों और kalonji. चारों मसालों को मैंने मिक्स करके लिया है और ये क्वांटिटी में नापें तो दो छोटे चम्मच हैं। ऑयल गर्म होने के बाद मसालों को डालकर कुछ सेकंड्स के लिए हम इनको पकाएंगे। कुछ सेकंड्स तक मसालों के पकने के बाद हम इसमें डालेंगे चार छोटी सूखी लाल मिर्च और दो से तीन हरी मिर्च को मैंने काट कर लिया है। अब एक मिनट तक लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए सभी मसालों को पका लेंगे। kadu ki sabji में हम ना ही प्याज, लहसुन, टमाटर कुछ भी नहीं डालेंगे, फिर भी ये सब्जी बेहद ही लाजवाब बनती है फ्रेंड्स। तो मसाले हमारे अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे कद्दू। तो यहाँ पर मैंने कद्दू को छिलके के साथ ही लिया है। छिलके के साथ ये सब्जी हेल्दी तो बनेगी ही, साथ में देखने में भी काफ़ी सुंदर लगेगी। और ये छिलका काफ़ी सॉफ्ट होता है फ्रेंड्स, जल्दी से ये गल जाता है, सॉफ्ट हो जाता है। बढ़िया से कद्दू को मसालों में मिक्स कर देंगे। अब सब्जी हमारी अच्छे से जल्दी से पक जाए उसके लिए हम इसमें नमक ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल रही हूँ। एक तिहाई चम्मच डालेंगे हल्दी। हल्दी हम कम ही रखेंगे क्योंकि कद्दू का अपना खुद का कलर ही इतना सुंदर होता है, तो ज़्यादा हल्दी डालने की इसमें ज़रूरत नहीं है। बढ़िया से दोनों चीज़ों को मिक्स कर देंगे।
मिक्स करके तीन से चार मिनट तक सब्जी को ढककर पकाएंगे। सब्जी को ढकना ज़रूरी है। ढकने से क्या होगा, एक तो हमारी सब्जी जल्दी से सॉफ्ट हो जाएगी, गल जाएगी और दूसरा जो हमने इसमें मसाले डाले हैं उनका फ्लेवर भी उड़ेगा नहीं। तो सब्जी को मैंने तीन से चार मिनट तक पका लिया है। सब्जी पहले से काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी है। बढ़िया से एक बार इसको मिक्स करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे हाफ teaspoon लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच भरकर धनिया पाउडर डालेंगे। धनिया पाउडर हम थोड़ा ज़्यादा ही रखेंगे ताकि अच्छे से कोटिंग मसालों की सब्जी के ऊपर हो जाए। खट्टेपन के लिए हम डालेंगे वन स्पून आमचूर पाउडर। अगर आपके पास आमचूर पाउडर नहीं है तो आप एक नींबू का रस इसमें डाल सकते हैं। अब kadu ki sabji हमारी खट्टी मीठी बनती है, इसलिए दो स्पून मैं यहाँ पर चीनी डाल रही हूँ। चीनी की जगह पे आप बारीक तोड़ करके गुड़ भी इसमें डाल सकते हैं। अब दो से तीन tablespoon डालेंगे पानी। पानी हम इसमें ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि कद्दू में अपना भी काफ़ी सारा मॉइस्चर होता है, इसलिए सिर्फ दो से तीन tablespoon ही पानी इसमें यूज़ करें। अब बढ़िया से हम सारी चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। मिक्स करके ढककर पाँच से छः मिनट तक लो फ्लेम पर इसको फिर से पकाएंगे। पकाना हमने ढककर ही है फ्रेंड्स, खुला नहीं पकाना है। तो हमारी सब्जी को पकते हुए पूरे दस से बारह मिनट हो चुके हैं और ये सेवेंटी परसेंट तक कुक भी हो चुकी है। ढक्कन हटाकर हम इसको एक बार मिक्स करेंगे। बीच में इसको चेक करना ज़रूरी है फ्रेंड्स, नहीं तो सब्जी हमारी जल सकती है। बेहद ही लाजवाब टेस्टी ये सब्जी बनकर तैयार होती है फ्रेंड्स। और इसकी खास बात है कि इसमें बहुत ज़्यादा तामझाम भी नहीं करना है, ना हमने इसमें लहसुन प्याज डालना है और जल्दी ही ये सॉफ्ट भी हो जाती है, गल जाती है। बस इसको बनाने के लिए हमने दो तीन चीज़ों का ध्यान रखना है। एक तो हमने सब्जी को ढककर पकाना है, दूसरा सब्जी को बनाते हुए पूरे प्रोसेस में गैस का फ्लेम लो रखना है और कद्दू को हमने ऐसे पीसेस में कट करना है कि वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाएं और इतने छोटे भी नहीं करने हैं कि वो बिल्कुल मैश हो जाएं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सब्जी को पकते हुए पंद्रह से सोलह मिनट हो चुकी हैं। सब्जी बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी है, गल चुकी है। सब्जी को हमने इतना पकाना है कि ये खिली खिली सी रहे और कच्ची भी ना रहे, बिल्कुल सॉफ्ट हमने इसको कर लेना है। तो यहाँ पर सब्जी हमारी बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी है। चलिए हम चेक करके देख लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, सब्जी अच्छे से गल चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से बेहद ही बढ़िया फ्लेवर हमारी सब्जी में आएगा। और हाफ स्पून से भी कम यहाँ पर हम इसमें डालेंगे garam masala. बढ़िया से दोनों चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। मिक्स करके एक मिनट तक हम इसको इसी तरह से चलाते हुए पकाएंगे और फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब ढककर हम इसको एक मिनट के लिए रख देते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, सब्जी हमारी बनकर के तैयार हो गई है। बेहद ही लाजवाब खट्टी मीठी मसालेदार चटपटी सी हमारी सब्जी बनकर के तैयार हुई है। चपाती के साथ, पराठे के साथ, पूरी के साथ आप इसको सर्व कर सकते हैं। पूरी के साथ तो ये सब्जी बेहद ही यम्मी लगेगी फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आप भी इस खट्टी मीठी सब्जी को एक बार ज़रूर बनाइए, खाइए और कैसी आपको मेरी आज की recipe लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नई recipe के साथ। तब तक बाय बाय, टेक केयर।